नवस्कार साथियों ठंड साथ बिलम से चल रही है और बहुत दीरी गती से ठंड आ रही है लेकिन राजनीती गर्मी बड़ी तीजी से बढ़ रही है कल ही चार राज्यों के चुनाव नतिज़ा आये है बहुत ही उत्सावर्दक प्रणाम है यह उनके लिए उत्सावर्दक है जो देश के सामान ने मानवी के कल्यान के लिए कमिटेड है जो देश के उजवल भविश्य के लिए समर्पित है विश्य कर सभी समाजों की सभी समूहों की शहर और गाउं की महिलाएं सभी समाज के सभी समूह के गाउं और शहर के युवां हर समुदाय के समाज के किसान और मेरे देश के गरीब यह चार ऐसी महत्यकून जातिया है जिनका एंपावर्मेंट उनको भविश्य को सुनिशित करने वाली ठोस योजनाएं और लास्ट माइल डिलिवरी इन उसलों को लेकर के जो चलते हैं उन्हें भरपूर समर्थन मिलता है और जब गुड गवर्नन्स होता है पूर्ण तया जन हीत के लिए समर्पन होता है तो एंटी इंकंबंसी यह शब्द इर्रेलेवेंट हो जाता है और हम लगातार यह देख रहे हैं कोई उसको प्रो इंकंबंसी कहें कोई उसे गुड गवर्नन्स कहें कोई उसे ट्रांसपरंसी कहें कोई उसे राष्ट हीत की जन हीत की ठोश योजनाएं कहें लेकिन यह लगातार अनुभव आ रहा है और इतने उत्तम जनादेश के बाद आज हम संसद के इस नए मंदीर में मिल रहे हैं इस संसद भवन के नए परिशर का उद्गाटन हुआ तब तो एक छोटा सा सत्र था अईतिहांसिक निर्णे हुआ था लेकिन इस बार लंबे समय तक इस सदन में कारे करने का आउसर मिलेगा नया सदन है छोटी मुटी अभी भी शायद गवस्ताओं में कुछ कमियां महसूस हो सकती है जब लगातार काम चलेगा समसदों और विजिटर्स को भी मिडिया के लोगों को भी ध्यान में आएगा कि इसको जरा अगर ठीक कर लिया जाए तो अच्छा होगा और मुझे विश्वास है कि आदर्णिय उप्राश्पति जी और आदर्णिय स्पीकर महोदय की नेतुत्व में उन चीजों की तरफ पूरी तरह निगरानी है और आपसे भी मैं कहूंगा कोई चीज ऐसे छोटी मोटी आपके ध्यान में आए तो जरूर आप ध्यान आकर्सित करना क्योंकि यह चीजे जब बनती हैं तो आवश्यक्ता के अनुसार बदलाव की भी ज़रूरत होती है देश ने नकारात्मक्ता को नकारा है मैं लगातार सत्र के प्रारम में विपक्ष के साथियों के साथ हमारी हमारा विचर विमर्स होता है हमारी मेंटिम उसे चर्चा करती है मिलकर के भी सबके सहयोग के लिए हम हमेशा प्रार्सना करते हैं आग्रह करते हैं इस बार भी इस प्रकार की सारी प्रक्रियां कर ली गई हैं और आपके माध्यम से में सार्वजिनी गुर्प से हमेशा हमारे सभी सांसदों से आगर करता हूँ लोक्तमत्र के मंदीर जन आकांग्छाओं के लिए विक्सित भारत की नीवत को अधिक मजबूत बनाने के लिए बहुत महत्वपुर्प मंच रहा हूँ मैं सभी मान्य सांसदों से आगर कर रहा हूँ कि वो जादा से जादा तयारी करके आएं सदन में जो भी फिल रखे जाए उस पर गहन चर्चा हो उत्तम से उत्तम सुझाव आएं और उन सुझावों के द्वारा क्योंकि जब एक सांसद सुझाव देता है तो जमीनी अनुभव का उसमें बहुत उत्तम तत्व होता है लेकिन अगर चर्चाई नहीं होती है तो देश उत्तम से मिस करता है उन चीजों को और इसलिए मैं फिर से अगर करता हूँ और अगर मैं बरतमान चुनाव नतीजों के आधार पर कहूं तो जो विपक्ष में बैटे विया साती है यह उनके लिए गोल्डन ऑपरजूनिटी है इस सत्र में पराजय का गुसा निकालने की योजना बनाने के बजाएं इस पराजय में से सीख करके पिछले नौ साल से चलाई गई नकारात्मक्ता की प्रवुत्ति को छोड़ करके इस सत्र में अगर सकारात्मक्ता के साथ आगे बढ़ेंगे तो देश उनके तरफ देखने का दृष्टिकोंड बदलेगा उनके लिए नया द्वार खुल सकता है अगर हम दस कदम चलते तो आप बारा कदम करका फैसला लेकर करके आईए हर किसे क्या भविश्युजवन है निराज होने की जरूत नहीं है लेकिन किपा करके बहार के पराईदे का गुस्सा सदन में मत उतारना हताशा निराशा होगी आपके साथियों को आपका दम दिखाने के लिए कुन्न कुर करना भी पड़ेगा लेकिन कम से कम लोकतंत्र के इस मंदिर को वो मंच मत बनाईए और अभी में मैं कहता हूँ मैं मेरे लंबे अनुबहों के आधार पर कहता हूँ कि थोड़ा सा अपना रुख बदलिए विरोत के विरोत का तरीका छोड़िए देशित में सकारात्मक चीजों का साथ दीजिए अच्छी उसमें जो कम्या हो उसकी डिबेट कीजिए आप देखिए देश के मन में आज जो ऐसी कुछ बातों पर नफ़त पैदा हो रही है हो सकता है वो मुहमद बदल जाए तो मोका है यह मोका जाने मत दीजिए और इसलिए हर बार मैं करबध्य प्रारसना करता रहा हूँ कि सदन में सहयोग दीजिए आज मैं राजनितिक जश्रिकोंसे भी कहना चाहता हूँ कि आपका भी भला इसमें है कि आप देश को सकारत्मक्ता का संदेश के आपकी छबी नफ्रत की और नकारत्मक्ता की बने वो लोगतंत्र के लिए अच्छा नहीं है लोगतंत्र में विपंश भी इतना ही महत्मपुन है उतना ही मुल्यवान है और उतना ही सामर्थवान भी होना चाहिए और लोगतंत्र की भलाई के लिए मैं फिर से एकमार अपनी ये भावना को प्रगट करता हूं पेंटी फोटी सेवन अब बेश विश्चित होने के लक्ष में लंबा इंतजार करना नहीं चाहता हुआ समाच के हर वर्ग में ये भाव प्रदा हुआ है कि बस आगे बढ़ना है इस भावना को हमारे सभी मानने साउसत समत आदर करते हुए सदन को उस मजबूती से आगे बढ़ाएं यही मेरी उन्चे प्रार्षना है आप सब को भी साथियों मेरी बहुत बहुत शुब कामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद